हेलो एवरीवन, मेरा नाम है sunil adhikari. बात करेंगे आज के वीडियो में CLAT एग्जामिनेशन की, और रिसेंट में CLAT 2023 का नोटिफिकेशन भी रिलीज हो गया है। सो इफ इन केस आप लॉ एस्पिरेंट है, फ्यूचर में इंटीग्रेटेड एलएलबी जो कि ट्वेल्थ के बाद करा जाता है, इसमें इंटरेस्टेड है, चाहे वो बीकॉम एलएलबी हो, बी एलएलबी हो, या फिर आज के टाइम में जो ट्रेंडिंग पे चल रहा है BBA एलएलबी हो, आपके लिए आज का वीडियो पूरा शुरुआत से लेकर एंड तक एक भी चीज आपको मिस नहीं करनी है। बहुत ही ज्यादा इंफॉर्मेटिव ये वीडियो होने वाला है, तो बिना टाइम वेस्ट करते हुए स्टार्ट करते हैं वीडियो। राइट, चलिए मैं देखिए बेसिक लेवल से स्टार्ट करूंगा, तो प्लीज प्लीज बियर करिएगा। जिन बच्चे थोड़े से इंटेलिजेंट है, पहले ही समझते हैं, तो उनको भी मैं देखिए, लेकिन मेरा समझाने के तरीके में ना आपको बहुत न्यूनेस लगेगी। न्यूनेस इन द सेंस है कि अवेयर तो होंगे, लेकिन ये सारी जानकारी आप नहीं जानते होंगे जो आज के वीडियो में मैं शेयर करूंगा। राइट, चलिए पहले थोड़ा सा इंट्रोडक्शन दे दूं उन बच्चों के लिए जो CLAT के बारे में फैमिलियर नहीं है और ये सोचते हैं कि हमें एनएलयूज नेशनल लॉ यूनिवर्सिटी से अगर हमें एलएलबी करना है तो वो कैसे करना है। सबसे पहले एनएलयू है क्या? देखिए एनएलयू है एलएलबी करने का सबसे टॉप डेस्टिनेशन। जैसे आपने नाम सुना है आईआईटी जेई, मतलब आईआईटी नाम सुना है आपने ना, तो इंजीनियरिंग अगर करनी है तो सबसे बेस्ट इंस्टीट्यूट से करनी है इंडिया के, वो है आईआईटी। हमें मैनेजमेंट या फिर एमबीए करना है तो इंडिया के सबसे बेस्ट इंस्टीट्यूट से करना है, वो है हमारे आईआईएम। वैसे ही अगर एलएलबी आप करने की सोचते हैं और अगर आपका टारगेट है बेस्ट इंस्टीट्यूट, तो उसमें नाम आता है नेशनल लॉ यूनिवर्सिटीज का। उसी बारे में ये CLAT एग्जामिनेशन होता है, या फिर वहां पर एडमिशन लेने के लिए ये CLAT एग्जामिनेशन होता है। The Common Law Admission Test, also known as CLAT, is a national level law entrance exam for the admission of 22 national law universities, right? 22 India में नेशनल लॉ यूनिवर्सिटीज हैं और फ्यूचर में ये बढ़ने वाली हैं, और 70 एफिलिएटेड कॉलेजेस जो कि, अ, एलएलबी डिग्री प्रोवाइड कराते हैं, सब कॉलेजेस में आपके CLAT का स्कोर कार्ड लगता है। That means CLAT के बेसिस पर आपको एडमिशन मिलता है। तो CLAT देना इसलिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट हो जाता है अगर आप ट्वेल्थ के बाद, मैं रिपीट कर रहा हूं ट्वेल्थ के बाद, क्योंकि ग्रेजुएशन के बाद अगर आप एलएलबी करते हैं तो CLAT वहां पर नहीं लगता है। बहुत सारे कॉलेजेस CLAT नहीं लेते हैं, वो खुद का एंट्रेंस या फिर एल सेट, एल सेट नाम से एक एंट्रेंस होता है, उसके बेसिस पर आपका ग्रेजुएशन के बाद सिलेक्शन होता है। लेकिन ट्वेल्थ के बाद एलएलबी करने के लिए ऑलमोस्ट सारे इंडिया के अच्छे कॉलेजेस जो पांच साल का एलएलबी ऑफर करते हैं, वहां पर CLAT स्कोर कार्ड आप जमा करवाकर या सबमिट कराकर एडमिशन लेते हैं। राइट, चलिए आगे बढ़ते हैं। The exam is conducted by the consortium of national law university in offline and paper pen format.
जो CLAT एग्जामिनेशन है बच्चा वो हमारा होता है ऑफलाइन मोड में, मतलब पेन पेपर वाले मोड में। पहले ऑनलाइन था, अब ऑफलाइन हो चुका है, फ्यूचर में वापस से हो सकता है ये ऑनलाइन हो जाए, लेकिन अभी के लिए जब आप ये वीडियो देख रहे हैं तो पेपर का फॉर्मेट है हमारा ऑफलाइन, तो आपको तैयारी भी उसी सेंस में करनी पड़ेगी। Candidates who pass the examination will be eligible for a पांच साल का इंटीग्रेटेड एलएलबी प्रोग्राम। और एलएलएम, एलएलएम क्या है? एलएलबी का बड़ा भाई है, जैसे बीकॉम का बड़ा भाई एमकॉम, बीएससी का बड़ा भाई एमएससी, BBA का बड़ा भाई एमबीए, वैसे ही एलएलबी का बड़ा भाई एलएलएम, राइट। तो हमारी एलएलबी क्या है? एलएलबी हमारी पोस्ट ग्रेजुएट डिग्री नहीं है, ये हमारी अंडर ग्रेजुएट डिग्री है। पोस्ट ग्रेजुएट क्या होगा हमारा? एलएलएम डिग्री होगी, राइट। क्लियर हो पा रहा है बच्चा? What is CLAT examination clear हो गया तो आगे बढ़े। अभी के लिए 2023 मतलब अगले साल, ये चल रहा है 22, लेकिन नोटिफिकेशन जो है, एग्जाम जो है इसी साल होगा। क्लियर हो पा रहा है? 2023 सेशन में एडमिशन तो होगा आपका, लेकिन एग्जामिनेशन आपको 22 में ही देना पड़ेगा, क्योंकि इस साल 22 में ये जो एग्जामिनेशन है CLAT वो दो बार कंडक्ट हुआ, एक मई में हुआ और एक ये दिसंबर में होने जा रहा है 2023 के एडमिशन के लिए। और आने वाले टाइम में ये दो बार नहीं एक बार ही होगा, कोविड सिचुएशन के मद्देनजर रखते हुए ये दो बार कराया गया है, लेकिन आगे ये एक बार ही होगा साल में, और ये मई के अराउंड ही होता है जनरली। क्लियर हो पा रहा है? चलिए बात कर रहे हैं 2023 CLAT की, तो फॉर्म बच्चा निकल चुके हैं 8 अगस्त को, और अभी भी फॉर्म आपके भरे जाएंगे, सितंबर लास्ट तक ये फॉर्म भरे जाएंगे। एग्जामिनेशन डेट अनाउंस हो चुकी है दिसंबर 18 2022। टाइम भी एक स्पेसिफिक टाइम रहता है, दिन में 2 से 4 बजे ये आपका पेपर होता है। डेजिग्नेटेड सेंटर आपको अपॉइंट होते हैं, इन सेंटर्स पे जाते हो और वहां जाके ये एग्जामिनेशन आपको देना पड़ता है। अगर आप जनरल हो, ओबीसी हो, पीडब्ल्यूडी कैंडिडेट हो तो फीस कितनी है? 4000। अगर आप एसटी एससी हो तो फीस है 3500। क्लियर हो पा रहा है? चलिए आगे बढ़ें। CLAT यूजी एलिजिबिलिटी क्या है बच्चा? बहुत ही सिंपल एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया है, ट्वेल्थ आपका क्लियर होना चाहिए, मिनिमम मिनिमम 45%, इतनी तो कोई भी बच्चा ले आएगा जितना ये वीडियो देख रहा है, ठीक है। 45% फॉर अ जनरल कैंडिडेट, और अगर आप एस टी एस सी से बिलोंग करते हो तो 40% आपकी होनी चाहिए, ये तो मिनिमम क्राइटेरिया है, ठीक है। और इफ इन केस आप अपीयर कर रहे हैं अभी और आपका रिजल्ट आएगा मई में, ऑब्वियसली चीज है, अगर आप सीबीएसई या कोई भी स्टेट बोर्ड के बिलोंग कर रहे हैं तो आपके एग्जामिनेशन तो फेब और मार्च में होंगे, तो तब भी आप अप्लाई कर सकते हैं। क्लियर हो पा रहा है? और there is no age limit, अगर आप कितने भी बूढ़े हों और अगर आप ट्वेल्थ के बाद एलएलबी करना चाहते हो तब भी आप अप्लाई कर सकते हैं। There are no restriction on the number of attempt also, जितना मन करे दीजिए। मेरे अकॉर्डिंग दो साल मैक्सिमम आपको देने चाहिए CLAT की प्रिपरेशन। मैक्सिमम बता रहा हूं मैं, इससे ज़्यादा देने की ज़रूरत नहीं है, क्योंकि एलएलबी करने का एक और आपको मौका मिलेगा, वो ग्रेजुएशन के बाद मिलेगा, तो इतना गैप लेना सही नहीं होगा। वैसे तो अगर आप बोर्ड के स्टूडेंट हैं तो कोशिश करो कि बोर्ड के साथ ही इनकी तैयारी करो, क्योंकि बोर्ड में 99% ला कर क्या करना है, जब हमें पता है कि हमारा एडमिशन ऐसे कोर्स में हमें लेना है जहां पर बोर्ड की परसेंटेज मैटर नहीं करती है। मैटर क्या करती है, उस एंट्रेंस में कितने अच्छे मार्क्स आए हैं। तो समझदारी वाला डिसीजन क्या होगा कि उस एंट्रेंस की हम अच्छे से प्रिपेयर करें, और बोर्ड की तो लास्ट के दो मंथ में भी अगर अच्छे से कर लोगे तो 85 तो आराम से आप क्रॉस कर लोगे अगर आप पढ़ने वाले बच्चे हो। नहीं तो जो मैं हमेशा रिकमेंड करता हूँ अपने काउंसलिंग सेशन में भी, मेंटरशिप प्रोग्राम में भी, कि अगर आप छः घंटे पढ़ रहे हो तो तीन घंटे CLAT पढ़ो, तीन घंटे बोर्ड पढ़ो। कोई भी एंट्रेंस की आप प्रिपेयर कर रहे हो तो हाफ टाइम उसको दो, हाफ टाइम बोर्ड को दो, क्या प्रॉब्लम है। आराम से आप 80 प्लस वहां पर भी स्कोर कर लोगे और यहाँ पर भी आप 80 प्लस एंट्रेंस में भी स्कोर कर लोगे। जब भी बोर्ड एग्जामिनेशन पास आने वाले हैं तो थोड़ा ज्यादा टाइम दे दो बोर्ड को, जब एंट्रेंस पास आने वाला है ज्यादा टाइम आपको एंट्रेंस को देना है, as simple as that. Paper pattern के बारे में थोड़ा सा आपको आइडिया दे दूं बच्चा, एग्जाम होगा ऑफलाइन, बता चुका हूं। लैंग्वेज रहेगी इंग्लिश, हिंदी में ये पेपर नहीं होता है। टाइप ऑफ क्वेश्चन ऑब्जेक्टिव रहते हैं बच्चा, मल्टीपल चॉइस टिक करने हैं, याद है आपको। टोटल नंबर ऑफ क्वेश्चन रहते हैं 150, दो लेवल पे होता है, CLAT यूजी भी होता है, CLAT पीजी भी होता है। आप सब क्या देंगे, CLAT यूजी देंगे, डेढ़ सौ क्वेश्चन होते हैं, मैक्सिमम मार्क्स भी डेढ़ सौ, हर एक क्वेश्चन एक मार्क्स का रहेगा। एग्जाम ड्यूरेशन दो घंटे रहेगी, डेढ़ सौ क्वेश्चन दो घंटे में निकालने हैं, तो आप अंदाजा लगा सकते हैं 120 मिनट में डेढ़ सौ क्वेश्चन सब नहीं कर पाओगे, इसलिए एक्यूरेसी बहुत ज़्यादा मैटर करती है। मार्किंग स्कीम क्या है, plus one for the right answer, negative भी है, तुक्केबाजी नहीं चलेगी, point two five for the incorrect answer, तो ये भी आपको ध्यान में रखना है। आगे बढ़े बच्चा, आप एग्जैक्ट पैटर्न में बता दूं, कुल मिलाकर एक दो तीन चार पांच सेक्शन हमारे आते हैं। पहला आता है इंग्लिश लैंग्वेज, जहां पर नंबर ऑफ एमसीक्यू जो है 28 से लेकर 32 क्वेश्चन आपसे पूछे जाते हैं। Exact figure CLAT consortium provide नहीं कराता, तो एक अप्रॉक्स फिगर है, 28 से लेकर 32 तक क्वेश्चन आते हैं। करंट अफेयर्स के 35 से लेकर 39 क्वेश्चन आते हैं, बहुत ज्यादा वेटेज है। रीजनिंग के 28 से लेकर 32 क्वेश्चन आते हैं, लीगल रीजनिंग के 35 से लेकर 39 क्वेश्चन आते हैं और क्वांट के 13 से लेकर 17 क्वेश्चन आते हैं। इफ इन केस आपकी मैथ वीक है, वीक है तब भी आप ये CLAT क्रैक कर सकते हैं। मैक्सिमम आप देख सकते हैं हर एक क्वेश्चन एक मार्क्स का है, तो मैक्सिमम ड्यूरेशन भी ऑलमोस्ट सेम ही रहता है। अप्रोक्सीमेट वेटेज जो है आप देख सकते हैं सबसे ज्यादा हमारा करंट अफेयर्स का और लीगल रीजनिंग का वेटेज रहता है। कुल मिलाकर डेढ़ सौ क्वेश्चन, डेढ़ सौ मार्क्स और आपका अप्रोक्सीमेट जो वेटेज परसेंटेज आपके सामने है। क्लियर हो पा रहा है बच्चा? एक और चीज प्रो टिप मैं यहाँ पर दे दूं, CLAT का जो आज के टाइम में Paper Pattern है वो पूरी तरीके से कॉम्प्रिहेंशन बेस्ड है। इस एग्जामिनेशन को सिर्फ वही स्टूडेंट क्रैक कर पाएगा। वापस से रिपीट कर रहा हूं, इस स्टूडेंट को, इस स्टूडेंट को नहीं, इस एग्जामिनेशन को वही स्टूडेंट क्रैक कर पाएगा जिसका कॉम्प्रिहेंशन लेवल स्ट्रांग होगा। What do you mean by that? आप जब एक पैसेज को पढ़ते हो उसको कितनी जल्दी समझ पाते हो वो मैटर करेगा कि आप CLAT को कितनी इजीली या कितनी अच्छी रैंक से क्रैक करोगे। अगर आपका कॉम्प्रिहेंशन लेवल अच्छा है, सीबीएसई बैकग्राउंड के है, रीडिंग बहुत अच्छी है आपकी, बहुत जल्दी समझ में आता है, आप इजीली इसको क्रैक कर लोगे। लेकिन इफ इन केस आप स्टेट बोर्ड के हो या फिर सीबीएसई के भी हो लेकिन इंग्लिश वीक है, एक बार पैसेज पढ़ लिया तो 50% ही समझ में आता है, तो अब दिक्कत आएगी। तो करना क्या है, सिंपल सा सॉल्यूशन है, रीडिंग हैबिट को टेन एक्स बढ़ाना है, एटलीस्ट तीन घंटे रोज रीड करना है। शुरुआती दौर पे दिक्कत आएगी, बिल्कुल आएगी। रोज न्यूज़पेपर रीड करो, इसके मल्टीपल बेनिफिट है। इंग्लिश कवर होगी, करंट अफेयर्स कवर होगी, ऑलमोस्ट सारे सेक्शन कवर होंगे यार, क्योंकि मैथमेटिक्स में भी सिंपल क्वेश्चन नहीं आते, पैसेज बेस्ड ही क्वेश्चन आते हैं। समझ पा रहे हैं मेरी बात? तो जितना अच्छा आपका रीडिंग कॉम्प्रिहेंशन होगा उतना बेटर तरीके से आप इनको क्रैक कर पाएंगे। अब बात आती है सर प्रिपेयर कैसे करें। प्रिपेयर दो तरीके से हम करते हैं। एक होता है self study based. Self study तभी करनी है बच्चा जब आपको कोई गाइड करने के लिए कोई हो और आपको कोई समझाने के लिए हो, जब भी आपको कोई प्रॉब्लम आती है, या फिर आपका कोई बड़ा भाई, छोटी बहन, पड़ोसी, फ्रेंड पहले से ही CLAT की कोचिंग कर रहा है, उसके पास स्टडी मटेरियल है जो आपके साथ वो शेयर कर रहा है और वो आपको गाइड कर रहा है, तब तो आप सेल्फ स्टडी करो। नहीं तो CLAT आज के टाइम में मेरी नज़र में one of the most toughest examination है क्रैक करना सेल्फ स्टडी के थ्रू। तो करना क्या है, अगर आपको बहुत ज़्यादा टाइम नहीं है और कोई गाइड करने के लिए नहीं है तो बेस्ट क्या रहेगा, कोचिंग ज्वाइन कर लो आप। ऑनलाइन और ऑफलाइन बहुत सारी कोचिंग है। ऑफलाइन भी आपके सिटी में बहुत अच्छी कोचिंग होगी, वो ज्वाइन कर लो, नहीं तो ऑनलाइन भी बहुत सारे पोर्टल्स हैं, ठीक है। टाइम्स इंस्टीट्यूट है, ठीक है, कैरियर लॉन्चर है, लॉ प्रेप ट्यूटोरियल है, बहुत सारे हैं। आप गूगल सर्च करेंगे तो बहुत सारे नाम आ जाएंगे। किसी भी एक ऑनलाइन कोचिंग में आप एडमिशन ले लीजिए, वहां से क्या होगा यार, आपका टाइम लिमिट बहुत कम हो जाएगी ना। अगर आपको एक साल लग रहा है प्रिपरेशन में तो वो फोर मंथ में ही आपका कोर्स कंप्लीट करा देंगे, फिर तो रिवीजन का खेल है ना। और जितने ज़्यादा मॉक टेस्ट हो गए ना, mock test is everything. Syllabus हर कोई बच्चा कंप्लीट कर लेता है, लेकिन जितने ज़्यादा मॉक टेस्ट आप देंगे उतनी ज़्यादा आपकी स्पीड बढ़ेगी, रीडिंग कॉम्प्रिहेंशन में आपकी एफिशिएंसी इंक्रीज होगी। तो मेरा प्रेफरेंस क्या है, कोचिंग का है। अगर आपको गाइड करने वाला कोई नहीं है तो कोचिंग करिए। अगर आपको कोई गाइड करने वाला है तो आपको बुक्स की रिक्वायरमेंट होगी, तो आप मार्केट से कोई भी अच्छी बुक्स ले लो, या फिर आइडिया नहीं है तो डिस्क्रिप्शन में मैं लिंक दे दूंगा बुक्स का, तो वहां से भी चेकआउट कर सकते हो, राइट। तो दोनों सिनारियो मैंने बता दिए हैं, कब आपको सेल्फ स्टडी करनी है, कब आपको कोचिंग के लिए जाना है, राइट। क्लियर हो पा रहा है? चलिए सिलेबस आप देख सकते हैं यार बच्चा। मेन चीज़ क्या होती है पता है CLAT की CLAT की आ, मैं इसको टफ क्यों बोल रहा हूँ? इसलिए बोल रहा हूँ इलेवन ट्वेल्थ में पढ़ा है उससे कोई मतलब ही नहीं है। ना आपने उस लेवल की क्वांट पढ़ी है कभी भी एमसीक्यू बेस्ड, ना ही रीजनिंग पढ़ी है, ना ही इंग्लिश उस लेवल की पढ़ी है, ना ही लीगल अवेयरनेस के नाम पे तो कुछ आप जानते नहीं हो, ना लीगल अवेयरनेस ना लीगल रीजनिंग के बारे में कुछ जानते हो। तो यार बहुत कुछ, जैसे नीट और आईआईटी जेई होता है, वहां पर 80% ऑलमोस्ट वही आता है जो इलेवन ट्वेल्थ का आपने पढ़ा है। यहाँ तो कुछ आ नहीं रहा इंग्लिश के अलावा। क्लियर हो पा रहा है ना बच्चा? इसलिए इसको थोड़ा टफ होता है मैनेज करना। इसलिए मैं बोलता हूँ कि जब टाइम कम हो और बजट हो आपके पास तो कोचिंग ज्वाइन कर लो, सबसे सेफ और सिक्योर तरीका है। अगर आप कोचिंग के थ्रू भी नहीं कर पा रहे हो तो CLAT आपके लिए नहीं है, एज सिंपल एज that. एक साल ज्यादा से ज्यादा आप ड्रॉप लो, प्रिपेयर करो, अगर नहीं होता तब भी तो आप रेगुलर कोर्सेज में एडमिशन ले लो और फिर आप ग्रेजुएशन के बाद अपना एलएलबी आप करो, ठीक है। इंग्लिश में आप देख सकते हैं बच्चा, जो आप पढ़ते हुए आ रहे हो वही है, spotting error, spelling errors, word arrangement, synonymous, antonyms, one word substitution, आप ये वगैरह देख सकते हो, ठीक है। न्यूमेरिकल एबिलिटी, ये अगर आपके पास इलेवन ट्वेल्थ में मैथमेटिक्स थी तो सोने पे सुहागा वाली बात है, बहुत ही अच्छी चीज़ है और सारे टॉपिक आप इजीली कवर कर लेंगे अगर आपके पास इलेवन ट्वेल्थ में मैथमेटिक्स थी। नहीं थी तो आपको थोड़ा बहुत एफर्ट करना पड़ेगा, टेंथ लेवल तक की मैथमेटिक्स तो अच्छे से आपको करनी पड़ेगी। करंट अफेयर्स के लिए अगर आप रोज डेली न्यूज़पेपर पढ़ोगे तो उसके अलावा कुछ करने की जरूरत नहीं पड़ेगी। लॉजिकल रीजनिंग की बात करें तो ये वो सेक्शन है जो इसके बारे में आपको बिल्कुल भी आइडिया नहीं है, तो शुरुआत से लेकर एंड तक ये सेक्शन हमें पढ़ना पड़ेगा। लीगल एप्टीट्यूड भी वही सेक्शन है जिसके बारे में हमें बिल्कुल भी आइडिया नहीं है, ये भी शुरुआत से लेकर एंड तक पढ़ना पड़ेगा। और रीजनिंग और लीगल एप्टीट्यूड आप घर में सेल्फ स्टडी के थ्रू नहीं कर पाओगे जब तक आपको कोई गाइड करने वाला ना हो, क्योंकि ये वो चीज़ें हैं जो अपने आप नहीं आ पाती, क्योंकि ये सारी नई चीज़ें हैं बच्चा, ठीक है। अगर आपको लगता है कि मैं कोचिंग कल्चर को ज़्यादा प्रमोट कर रहा हूँ तो आप खुद एक बार ट्राई करके देखिए, बुक्स मंगाइए, प्रीवियस ईयर देखिए, तो आपको आइडिया लग जाएगा, ठीक है। हमें टाइम का ना इफेक्टिवली मैनेज करना पड़ता है लाइफ में ना बहुत, क्योंकि यार देखो मेरी रोज ऑलमोस्ट काउंसलिंग रहती है बच्चों के साथ, ठीक है। तो वहां पर क्या रहता है, बहुत सारे बच्चे, कौन वो बच्चे होते हैं स्पेसिफिकली CLAT के पॉइंट ऑफ व्यू से, जिन्होंने एक साल खुद सेल्फ स्टडी के थ्रू प्रिपेयर करा है, उनका सिलेक्शन नहीं हुआ, और फिर मुझसे पूछते हैं कि सर अब हम क्या करें, अब हम कौन सी कोचिंग ज्वाइन करें। तो जब वो पहले डिसीजन वाला टाइम आ रहा था ना, तब आपने नहीं लिया। और देखिए मुझे थोड़ा सा ना ऑकवर्ड भी लगता है कि फीस की बात करूं कोचिंग इंस्टीट्यूट की तो लेते हैं यार वो दस से पंद्रह हज़ार रुपये लेते हैं। आप कोई भी मोड से करें, ऑनलाइन ऑफलाइन करें, तो इतना फीस एक नॉर्मल एवरेज फीस रहती रहती है। बच्चे बोलते हैं सर बहुत ज़्यादा फीस है, हम उतनी अफोर्ड नहीं कर सकते। तो मैं ये पूछता हूँ उनसे, आप CLAT कर क्यों रहे हैं? सर एनएलयूज में एडमिशन के लिए। मैंने कहा एनएलयूज के फीस स्ट्रक्चर पता है आपको कितना है, कितनी फीस लगेगी वहाँ जाने के लिए? दस से पंद्रह लाख रुपए।
वो भी तो दोगे ना आप, राइट, वो भी तो दोगे। तो एक 10 से 15 लाख रुपए कहीं जाने के लिए अगर आपको पता है लगेंगे तो वहाँ पर 10-15 हज़ार रुपये तो इतने मैटर नहीं करते मेरे अकॉर्डिंग टू मी, अगर मुझे जो लगता है, ठीक है। बाकी final choice is totally yours ना। थोड़ा सा लॉजिकल हमें सोचना पड़ता है ना कि हमें वही चीज़ है कि हम आ, करोड़पतियों की शादी में जा रहे हैं और गिफ्ट भी बहुत महंगा ले जा रहे हैं और ऑटो वाले से लड़ रहे हैं सौ सौ रुपए के लिए कि यार वहाँ जाने के कितने लोग हैं, सौ रुपये तो नहीं, अस्सी रुपये में चलो, है ना। थोड़ा सा लॉजिकल लगाना पड़ता है कि हम किन चीज़ों में हमें बचत करनी है, किन चीज़ों में खर्चा करना है, तो थोड़ी सी अवेयरनेस लानी पड़ती है लाइफ में ना। एजुकेशन के पॉइंट ऑफ व्यू से जहाँ पर हमारा कैरियर दाव पे लगा हुआ है वहाँ पर इतने पैसे बचा के करोगे क्या, जब इससे दस गुना ज़्यादा अमाउंट आपको खर्च होना ही होना है। तो टाइम इज मनी ना। दो साल का गैप के बाद फिर रिग्रेट होगा आपको, काश मैं कोचिंग कर लेता, काश मैं कोचिंग कर लेता, राइट। तो देखिए मैं ऑनेस्टली आपके साथ शेयर करता हूँ जो आप बीती है स्टूडेंट की, मैं हवा में बातें नहीं करता। मैं एक टीचर नहीं हूँ जो इलेवंथ या ट्वेल्थ को पढ़ा रहा है या फिर एक लेक्चरर है, प्रोफेसर है जिसको आइडिया नहीं है। मेरे रोज मेंटरशिप सेशन रहते हैं जहाँ पर मैं बच्चों को गाइड करता हूँ, जहाँ पर बच्चे आते हैं क्वेश्चन के साथ कि सर आप क्या करें, दो साल से मेहनत कर रहे थे, सेल्फ स्टडी कर रहे थे, पढ़ाई में भी अच्छे थे, लेकिन नहीं हो पा रहा, नहीं हो पाता ना यार। देखिए इलेवन ट्वेल्थ में 99% परसेंटेज लाना और CLAT को क्रैक करना दोनों अलग चीज़ है बच्चा। इलेवन ट्वेल्थ बोर्ड में कोई कंपटीशन नहीं है आपका, you are a single player. यहां पर आपके साथ बहुत तगड़ा कंपटीशन है, सीट्स लिमिटेड है, अप्लाई करने वाले लाखों में है, तो ऑब्वियस सी चीज़ है ना, कंपटीशन तो ज़्यादा हो गई होगा। तो ये सारी चीज़ आपको कंसिडर करनी पड़ती है जब आप क्या करते हैं कोई भी एंट्रेंस या एग्जामिनेशन के लिए प्रिपेयर करते हैं, जो कि आपको बहुत अच्छे लेवल पे ले जाएगा कहीं पर, राइट। तो बच्चा ये था आज का वीडियो, उम्मीद कर रहा हूँ कि सेशन वैल्यूबल रहा होगा। ऐसे ही वीडियोस फ्यूचर में भी आते रहेंगे। और हमारा जो Personal Development Courses हैं, अगर आप इंटरेस्टेड होते हैं तो डिस्क्रिप्शन में मैंने अपनी वेबसाइट का लिंक दिया है। दो कोर्सेज अभी के लिए हमारे लाइव हैं, आप दोनों ही कोर्सेज में एनरोल कर सकते हो। दोनों ही बेस्ट Personal Development Courses हैं, एक पर्सनैलिटी के ऊपर है और एक फोकस के ऊपर है। दोनों चेकआउट करिएगा, अगर आप इंटरेस्टेड होते हैं तो आप एनरोल कर सकते हैं। प्लस इफ इन केस किसी बच्चे को मेरे साथ डायरेक्टली बात करनी है, कैरियर रिलेटेड कुछ भी आपके क्वेश्चन है, टेंथ में हो, ट्वेल्थ में हो, ग्रेजुएशन में हो, जिस भी आप लाइफ के स्टेज में हो, आप चाहते हैं कि मैं आपको गाइड करूं, मेंटर करूं, तो डिस्क्रिप्शन में उसी का भी मैंने लिंक दे रखा है कंसल्टेशन बुक करने का, तो आप वहां से अपनी कंसल्टेशन बुक कर सकते हो, राइट। चलिए till then take care, good bye. पढ़ते रहिए, मेहनत करते रहिए, क्योंकि आपका भी दिन आएगा। Thank you so much.